Hello friends, welcome to the Impetus Academy. चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे साइनो एंटो साथ साथ। देखिए, हम जो प्रीवियस जो हमारा पैटर्न था पढ़ने का, उसमें हम लोग सिर्फ या तो साइनो पढ़ते थे या फिर एंटो पढ़ते थे, ठीक है। आज से हम लोग करेंगे क्या कि साइनो और एंटो जो है हम लोग साथ साथ में हर एक वर्ड का सीखेंगे, ठीक है, ताकि आपको जो है एक बार में दोनों का साइनो एंटो पता चल जाए, उनका हिंदी भी पता चल जाए, उनका अर्थ पता चल जाए, ताकि आपको जो है जल्दी याद हो, समझने में आसानी हो, ठीक है। अगर आपको ये पैटर्न अगर अच्छा ना लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करेंगे, तो हम पहले वाले पैटर्न पे ही बताएंगे, लेकिन आज जो है ये हम नया पैटर्न बता रहे हैं, नया पैटर्न से बता रहे हैं। तो आपको जो अच्छा लगे प्लीज़ बताइएगा कि कौन सा पैटर्न आपके लिए अच्छा है, आपके लिए सूटेबल है, आप किस में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं आज का पहला वर्ड। देखिए, डिस्कॉर्ड। डिस्कॉर्ड मतलब क्या होता है? मतभेद। डिस्कॉर्ड मतलब क्या होता है? मतभेद होता है, ठीक है। मतलब कि जहाँ पे आम लोग जो हैं एक दूसरे से अग्री नहीं करते हैं, वहाँ पे मतभेद होता है, ठीक है। तो देखिए इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? सिनोनिम्स हो जाएगा डिस्कॉर्ड का सिनोनिम क्या होगा बताइए। डिस्कॉर्ड मतलब होता है मतभेद। मतभेद का देखिए एंटो क्या हो जाएगा, यानी कि समय मिलनसार। तो अभी हम लोग पढ़े हैं कि असेंट मतलब होता है मंजूरी देना, ठीक है, ASSENT, ASSENT इसका हो गया, मतलब कि जहाँ पे सब लोग मिलजुल के रहते हैं। लेकिन डिस्कॉर्ड का साइनो क्या होगा, मतभेद का साइनो क्या होगा, ये बताना है आपको। ये वर्ड जो है हम लोग प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं, तो बताइए इसका जो साइनो है वो क्या होगा। यहाँ पे हो जाएगा आपका <clears throat> Discord, मतभेद, यानी कि डिस्प्यूट, ठीक है, विवाद, मतभेद। असेंट मतलब सहमति, असेंट मतलब सहमति, ठीक है। डिस्कॉर्ड मतलब हो गया मतभेद, जहाँ पे लोगों का सहमति ना हो, एक सहमति ना हो, मतभेद हो, ठीक है। डिस्प्यूट मतलब आपका हो गया विवाद, असेंट मतलब हो गया आपका सहमति, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। प्रभोक मतलब होता है उत्तेजित करना, उकसाना, उत्तेजित करना, उकसाना, ठीक है। तो अब इसका साइनो क्या होगा प्रभोक का, इसका हो जाएगा इंस्टिगेट। इंस्टिगेट मतलब होता है उकसाना या फिर उत्तेजित करना। क्या होता है? उकसाना या फिर उत्तेजित करना। अब इसका antonyms क्या होगा प्रभोक का, मतलब कि उत्तेजित करना या उकसाना, यानी कि अब एक तो हो रहा है कि कोई उकसा रहा है और एक क्या कर रहा है कि उसे शांत कर रहा है, ठीक है। तो मिटिगेट, मिटिगेट मतलब कम करना या फिर शांत करना, कम करना या फिर शांत करना। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, थोड़ा सा पीछे डिस्टर्बेंस हो रहा होगा तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। सरप्लस, सरप्लस मतलब क्या होता है? सरप्लस मतलब होता है अधिकता। सरप्लस मतलब क्या होता है? अधिकता, मतलब कि प्रचुर मात्रा में, ठीक है। तो सरप्लस हो गया आपका अधिकता, तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा सरप्लस का? एक्सेस, एक्सेस, एक्सेस मतलब अधिकता, ठीक है। अब इसका antonyms क्या हो जाएगा? अधिकता का antonyms कमी, ठीक है। जहाँ पे कम मात्रा में कोई चीज़ हो तो वहाँ पे हो जाएगा आपका पॉसिटी। ये वर्ड्स जो है हम लोग पढ़ चुके हैं, मतलब कि कमी, ठीक है। PAUCITY, ठीक है। स्पेलिंग्स जो है आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, गलत नहीं लिख लीजिएगा या गलत नहीं याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। एक्रिड, एक्रिड मतलब होता है तीखा, कटु, कठोर, ठीक है। एक्रिड मतलब होता है तीखा या फिर कटु, कठोर, ठीक है। इसका अब हमें सिनोनिम्स पहचानना है, सॉरी बताना है, तो सिनोनिम्स इसका क्या हो जाएगा? एक्रिड का इसका हो जाएगा पॉइग्नेंट, POIGNANT, poignant. ये वर्ड जो है हम लोग पढ़ चुके हैं शायद 2-3 दिन पहले के क्लास में। तो देखिए हमारा यहाँ पे जो है एक तरीके से रिवीजन भी हो रहा है, इधर हम नए वर्ड्स को सीख रहे हैं और इधर जो है हमारा रिवीजन भी हो रहा है। एंटो और साइनो जो है साथ में पढ़ रहे हैं, इन वर्ड्स का मतलब भी जान रहे हैं, ठीक है। तो पॉइग्नेंट मतलब हो गया तीखा, कठोर, या फिर यहाँ पे आप बीटर भी जो है इसका साथ में साइनो यूज कर सकते हैं, पॉइग्नेंट या फिर बीटर, BITTER, ठीक है। बीटर मतलब तीखा, पॉइग्नेंट मतलब भी तीखा। चलिए देखते हैं आगे। लोथ मतलब होता है घृणा करना, क्या होता है? घृणा करना। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? हेट मतलब कि घृणा, हेट मतलब घृणा, ठीक है। और लव मतलब कि हो गया आपका प्यार, ठीक है। लव मतलब हो गया प्यार, प्रेम। तो देखिए लोथ मतलब घृणा करना, हेट मतलब घृणा करना, इसका सिनोनिम्स भी हमें पता चल गया। और यहाँ देखिए इसका antonyms घृणा का अपोजिट हो गया आपका प्यार या फिर प्रेम, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। टाट, टाट मतलब होता है तीखा, टाट मतलब क्या होता है? तीखा, ठीक है। तो तीखा का यहाँ पे हम लोग ये जो हमारे वर्ड्स हैं यहाँ पे हम लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि इनका मतलब ही होता है तीखा, पॉइग्नेंट मतलब होता है आपका तीखा, ठीक है। टाट मतलब हो गया तीखा, POIGNAT, NT, और इसका हो जाएगा एंटो आपका टेस्टी, ठीक है। टेस्टी मतलब कि स्वादिष्ट। एक जो है आपका टेस्ट में तीखा है, कड़वा है, और यहाँ एक जो है टेस्ट आपका जो है स्वादिष्ट है, मीठा है, ठीक है, टेस्टी। चलिए देखते हैं आगे। रिलीज, रिलीज RELEASE, release मतलब हो गया आपका मुक्त करना, रिलीज मतलब क्या हो गया आपका? मुक्त करना, ठीक है, किसी को मुक्त कर देना, रिलीज कर देना। इसका हो जाएगा आपका फ्री सिनोनिम्स, ठीक है, फ्री। और एंटो इसका क्या हो जाएगा? इसका फ्री मतलब हो गया आपका मुक्त करना, आज़ाद कर देना। एंटो इसका क्या हो जाएगा? सॉरी, एंटो क्या हो जाएगा इसका? कन्फाइन। कन्फाइन मतलब सीमित कर देना, उसे बंद कर देना, ठीक है, सीमित करना। देखिए CONFINE, CONFINE, ठीक है, स्पेलिंग तो आप लोग को क्लियर व्यू होगा, ठीक है। फ्री मतलब हो गया मुक्त करना, आज़ाद करना। कन्फाइन मतलब कि सीमित कर देना, उसे बांध देना, ठीक है, कन्फाइन। चलिए देखते हैं आगे। ड्विंडल मतलब होता है कम करना, कम होना या फिर कम करना। DWINDLE, dwindle मतलब हो गया कम करना या फिर कम होना। इसका सिनोनिम्स Antonyms हम जानते हैं। देखिए ड्विंडल मतलब हो गया डिक्रीज, कम होना। डिक्रीज मतलब हम लोग को पता है कम होना, तो इसका एंटो क्या हो जाएगा? इंक्रीज यानी कि बढ़ जाना। इंक्रीज, इंक्रीज मतलब कि बढ़ जाना, बढ़ोतरी होना, ठीक है, बढ़ जाना। डिक्रीज मतलब कि कम जाना, ठीक है। अच्छा हाँ, एक और बात बताना था आप लोग को कि हम जो है अभी MB publication का सॉल्यूशन भी सोच रहे हैं कि आप लोग को देते जाएं ईयर वाइज करके, ताकि आपको जो है एग्ज़ाम में जो है आपके लिए वो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो जाए, ठीक है। क्योंकि MB publication आप लोग जो भी SSC का प्रिपरेशन कर रहे होंगे सब लोग जानते होंगे कि MB publication English के लिए बेटर है, बुक एक बेटर बुक है, ठीक है। आपके पास एक बेटर ऑप्शन है इंग्लिश के प्रिपरेशन करने के लिए। तो MB publication का जो भी लोग अगर अच्छे से उसका पढ़ना चाहते हैं, उसका सॉल्यूशन चाहते हैं ईयर वाइज, तो प्लीज़ हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, जो ज्वाइन किए हुए हैं उनके लिए ठीक है, जो नहीं ज्वाइन किए हुए हैं वो प्लीज़ जाकर टेलीग्राम इंस्टॉल करें, ठीक है। टेलीग्राम इंस्टॉल करें और वहाँ पे the impetus academy search bar में सर्च करें the impetus academy, नीचे ज्वाइन का बटन आएगा, आप ज्वाइन कर लें। वहाँ पर जो है आपको द हिंदू का वर्ड मीनिंग अवेलेबल, तो पूरा हम लोग लगभग वहाँ पे 1200 के आसपास वर्ड मीनिंग पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। जो लोग वहाँ पे जुड़े हुए हैं उनके लिए अच्छा है, जो नहीं जुड़े हुए हैं प्लीज़ ज्वाइन करें the impetus academy. The Hindu का तो आपको वर्ड मीनिंग मिलेगा ही मिलेगा। उस पर कुछ हमारे जो है GS के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी हैं जो वन लाइनर में है, ठीक है। और वहाँ पे आपको कुछ टेस्ट फॉर्म में भी आपको टेस्ट दिया गया था शुरुआत में ही, जब हम चैनल जो the impetus academy उसमें क्रिएट किए थे, लेकिन आप लोग इंटरेस्ट नहीं दिखाएं तो हम जो है क्वेश्चन बनाना उस समय छोड़ दिए थे, ठीक है। लेकिन अब जो है एग्जाम्स नज़दीक हैं, तो जो सीरियस एस्पायरेंट है, जो सीरियस कैंडिडेट हैं, प्लीज़ ज्वाइन करें और कमेंट करें कि हाँ हमें ज्वाइन करना है, हम कर रहे हैं या फिर करना है। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम इंस्टॉल करें, वहाँ ज्वाइन करें और कमेंट ज़रूर कर दें। अभी वहाँ पे 45 मेंबर्स ऑलरेडी हैं, लगभग वहाँ पे 80 से 100 कैंडिडेट्स हो जाएंगे, ज्वाइन कर लेंगे तो हम जो है अपना क्वेश्चन पेपर इधर से रिलीज करना शुरू कर देंगे, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो ऑलरेडी सेट कर चुके हैं, ताकि वहाँ पे जो जुड़े हुए हैं एस्पायरेंट्स उन्हें फ़ायदा मिल सके। तो अगर आप भी इसका फ़ायदा लेना चाहते हैं तो please the impetus academy join करें Telegram पे, और वीडियोस को जो है, लेसन्स को है शेयर करते जाएँ आप लोग, ठीक है, ताकि एग्ज़ाम्स जो भी है लगभग 7 से 70 दिन उन्हें भी अच्छा फ़ायदा हो सके हमारे चैनल के साथ। क्योंकि आप लोग सभी को पता है कि हम लोग यहाँ पे अपने ही आम भाषा में ही पढ़ाई करते हैं, ठीक है। कोई बुक का ये मतलब किताबी भाषा यहाँ पर नहीं होता है यूज़, आप देख सकते हैं, आप प्रीवियस लेसन्स को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि आप लोग ज्वाइन करेंगे, सपोर्ट करेंगे चैनल को और यहाँ पे साथ में बने रहेंगे। चलिए देखते हैं आगे। डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव करना, भेदभाव करना। डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव करना। देखिए अब इसका Synonyms क्या हो जाएगा, BIAS, bias मतलब होता है पक्षपात करना, पक्षपात करना, BIAS, ठीक है, भेदभाव करना या फिर पक्षपात करना, ठीक है। अब इसका N2 क्या हो जाएगा, तो इक्वालिटी मतलब कि बराबरी का हक, इक्वालिटी EQUALITY, equality मतलब बराबरी। आप लोग हिंदी लिख लीजिएगा, हम यहाँ पर लिख नहीं पाएंगे, स्पेस नहीं है, ठीक है। इक्वालिटी EQUALITY, equality मतलब बराबर। लैटेंट मतलब गुप्त, लैटेंट मतलब गुप्त, इसका Synonyms क्या हो जाएगा, हिडन मतलब कि छिपा हुआ, ठीक है, हिडन मतलब कि छिपा हुआ। और यहाँ पे डिस्क्लोज, DISCLOSE, disclose, ठीक है, स्पेलिंग लिख लीजिएगा आप लोग, DISCLOSE, disclose मतलब उजागर कर देना। आप लोग हिंदी लिख लीजिएगा, हम दो वर्ड्स का हिंदी यहाँ पे लिख नहीं पाए हैं, ठीक है। इक्वालिटी मतलब बराबरी और डिस्क्लोज मतलब उजागर कर देना, ठीक है। तो ये है आज का इंपॉर्टेंट साइनो एंटो, हम लोग साथ में पढ़ रहे हैं, ये नया पैटर्न है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और शेयर भी करें, ताकि हमारे साथ साथ और लोग जुड़ सकें, सीख सकें। मिलते हैं कल के क्लासेस में। Thank you.